भरत जिलाना लोकों ने आरोके नी सुविदा मड़ी रहे थे माटे अधाग परेदनो करनार सुवर्गिया एहमद भाई पटेल नी याद मा आज रोज अंकले शोनी सरदार पटेल होस्पिटल काते पुत्र फेसल पटेल पुत्री मुम्ताज पटेल अने विरोध बक्ष ना नेता सहीत कॉंग्रेस ना नेता हो उपस्ति दर रहे था अंकले शोनी सरदार पटेल होस्पिटल काते स्वर्गिया एहमद भाई पटेल नी याद मा फ्री मेगा मेडिकल केम्प ने सर्जिकल केम्प नो आजन करवा मा आवियो हतु कार्डियोलोजी, जन्रल मेडिशीन, जन्रल सर्जरी, ओर्थोपेडिक, जोइन्ट रिप्लेस्मेंट, किड्नी तेमज, मुत्र रोग अने दातने लागता रोगों नी सर्जरी नो विना मुल्य लाब आपामा आवशे भरुच ना लोक लाडिला नेता अने जेवा हर हमेश भरुच नी जन्ता माटे खड़े पगे उबारेता हता तेवा एहमद बाई पटेलनू गततारीक 25 नवेंबर ना रोज निधन थयु हतु तेमना निधन बाद भरुच नमा लोकों मा घेरा शोक नी लागनी व्यापी ग आज अपन लोकों तेमने याद करे छे जोके जेमना प्रयतनों थी अंकलेश वर अने एमा भरुच जिल्ला मा सर्वा प्रताम कोई का मोटू होस्पिटल बनी हो होई के जियां तमाम रोगों नी सारवार मडी रेती होई तो ते सरदार वल्लभ बाई पटेल होस्पिटल एन स्मरण मा आगामी तारिक चार पांच अने चो जैनिवारी दर्मियान होस्पिटल खाते विना मुलिये मेगा केम्पनों एजन करवा मा आव्यू छे आग केम्प मा एंजियो ग्राफी एंजियो प्लास्टी जॉइंट रिप्लेसमेंट स्त्रियो ना तमाम रोगों अने ओप सरदार पटेल होस्पिटल एन हार्ट इंस्टिटूट ओफ कार्डियो लोजी जन्रल मैडिसीन लातना रोगों अने जन्रल सरजरी ना केम्पनों एजन करवा मा आव्यू छे सवारे दस वागेती सांजे चोवाग्या सुधिया केम्प योजानार छे मा गरीब अने जर्यात मंदय दर्दियोंने लाब मढचे छे होस्पिटल मा योजना अने आयूसमान भारत योजना हेटर रदै हाड का अने सांधा किडिनी अने मृता सही ना रोगनी सारवार फ्रीमा करवा मा आवी रही छे होस्पिटल ना संचला द्वारा जनामा आवी यो हतु के वदू मा पटेल तेमनी पुत्री मुम्ताज पटेल अने विरोध पक्ष्णा नेता परेश धानानी कॉंग्रेस ना दिगज नेताओ गौरो बंडिय सहीद वरुज ना परिमल सी राणा सहीद ना कॉंग्रेस ना दिगज नेताओ पन आजे आग केंप मां आविया हता अने दर्दियों आज सदार पटेल हॉस्पिटल जो मेरे फादर एहमद पटेल जी ने अब पांच साल हो चुका है यह कॉंसेप्ट करा हॉस्पिटल का उन्होंने यह हॉस्पिटल बिल्कुल आगे बढ़ाया मल्टी स्पेचालिटी हॉस्पिटल है लेकिन कार्याइक सेंट्रिक सबसे पहल कि आज पापा की शर्दांजली के अफसर पर हमने यहां पर मेडिकल क्याम तो मुझे बोलना नहीं चाहिए यह मेडिकल क्याम से बहुत और भी बड़ी चीज है हम ओपीडी तो करी रहे हैं पेशिंस के लिए लेकिन उसके इलावा हम सर्जरीज भी करेंगे गाइनी में कार चालिसवा पापा जिहां जब हुआ उससे चालिस दन हो चुके हैं तो उसके लिए हमने सोचा था हम दिये तीन-चार दिन लोगों के लिए हम यह सेवा करें रिस्पॉंस बहुत अच्छा आया है लोग बरोड़ा बस बरोड़ा से भी आप पोंचे हैं और हमने अभी पेश इस तरह के कैम्प जैसे मेरे भाई कह रहे थे कि कैम्प नहीं कह सकते बट वो करते थे लोगों की सेवा इस तरही के से ओर्गाइज करके पर आज उनकी स्रदान्जली के लिए हम यहां खड़े हैं और बहुत अच्छा लग रहा है कि उनको इस तरही के से हम याद करेंगे लोगों की सेवा करके और मैं जादा नहीं बोलना चाहती हूँ, मैं बहुत आभारी हूँ, सर्दार पुटेल हॉस्पिटल, ट्रस्ट, हमारे ट्रस्टीज, कमलेश भाई, चंदरेश भाई, जैश भाई, आरिव भाई और सारे यहां के डॉक्टर्स, खास करके जो अभी करें और इस हॉस्पिटल को हमारे पिताजी श्री एमत पटेल के नाम पे हम याद करके चलाते रहें और जितने जादा लोग हो सके उनकी हम मदद कर पाएं, आज बहुत संख्या में लोग आएं हैं और अगले तीन दिन तक हम चाहते हैं कि जितने लोगों का इलाज हो सके ह समग्र मत्य गुजरात नी सारवार नू केंद्र बिंदु एवा अंकलेश्वर मा आज सरदार पटेल ओस्पिटल खाते, सेवा नी मूर्ती, समर्पन नी मूर्ती, त्याग नी मूर्ती एवा स्वर्गी एमत पटेल साहिब नी अंतिम विदाईना चालिसमा दिव से, यह मने कंडारेली केडिये, सनमानी फेजल बाय अने मूमतास बेने आजे आरोग्य विश्यक केम्प थी, अब भरूच जिलो आदिवासी बेल्ट नानामा नाना गामना गरीब मानस ना तंदुरस्त आरोग्यनी चिंता करवानू प्रयास केरों छे, साहे बेजे केडि कंडारी ती एज सेवाना यग्नने आगल धपावाना संकल्प साथे, बनने भाय बेन, आज सरदार पटेल होस्पिटल नी अंदर, उनने लागे छे के 1500 जेटला दर्दियों इनी आरोग्यनी चकाशनी करशे, जरुरियात मंद लोकों नी सरजरी करवामा आऊशे, रदै रोग्यना दर्दियोंने पन साजा थे इने फरी दोडता थाई, इवा सुंदर मजाना संकल्प साथे, आ यग्नने आरेम भोचे परमकृपालू परमेश्वर ने प्रार्थना करू, क्या सरदार पटेल इंस्टिट्यूट ने केंप मा आउनारा बधाज दर्दियों, फरी थी तंदूरस्त स्वास्त साथे जल्दी दोडता थाई, अने साहिबे, जे सेवानों यग्न आरेम भोचों मने याद छे, आथी पांच वर्स पेलाना एद्दियूशो, देशना पू क्या सरदार पटेल होस्पिटल ट्रस्ट ना बधाज ट्रस्टियों, माननी डोक्टर स्रियों, पेरा मेडिकल स्टाफ अने आ संस्था मा कोई तन्थी, कोई मन्थी अने धन्थी दान करना रा बधाज दाताओ, ए सरवानी ने आगल दपाऊशे। आदमा केम्टनू आयोजन करी ने, एमने फ्रत्फत नमन करी, एमनी आतमाने फ्रद्धान जली अरपन करी है छे। राज नीती ए समाज फिवानू फवती फ्रेष्ट माद्यम छे। जैनी नोन लेवावी जुए फमाज अने देशना विकाफ माते एमनी दिर्ग द्रस्ती, धाइडिय, कुफर्ता, विकत्फमाई मां गूँच उकेलवानी एमनी काबेली है ते, देशने राजनेटिक स्थिर्ता प्रदान करी है ती, एमनी फेवा आता था एमना विरात रद जैनी थी वाकेप इवा लोको, कि जैने अमने अम्मद भाई ने नजीक थी जोया छे, एमने एमना व्यक्तित्वमाँ एक अनोखो भाव अने एक दिलेडी जोई जे, फर्वगाश्त अहमद भाई ए, क्यारे कोईना माते कोई द्रेख के कोई पुर्वग्रह राख्यों नो मां एमनी खोद साले छे, एमने बतावेला राह पर चाली, एमने अधुरा छोडेला कारियों ने आपने आगर धपावा, एज आपनोँ लक्ष ओवू जुजे, आप मेडिकल आने फर्जीकल केम्त नो आने आव होस्पितल नो हेतूच फिवा छे, जे एमने अमने फिकवार आपने लोकोनी फेवा माते तरेक फित्रों मां सदा तत्पर रहवू पर फे, तिवा विचारों हम्मेफास वर्गस अहमत बाईना रहला आता, निखालस बावे एमने चिंदेल राह पर, एमने फ़रू करेला कारियों ने आगर धपावानी, इस वर आपना सहुने ताकात अ अने हिम्मत आपे एवी आपने प्रास्ना करिये छे, तन्मानी फाईजलबाई तथा मुम्ताज बेन वारंवार अमने मार्कदर थना पे, अने फाहे बे अधूरा कारियों करेला छे, एक अधूरा कारियों मां आगर वदिये, ए अंगे नू कायम फाईजलबाई ना लीदर स्विपमा में आगर वदिये, यह भी अभिरत ना करें।